इन कार्टून्स के एंडिंग कैसे हुई थी? क्यों आचानल से दुनिया के सभी फूलों का कलर चेंज हो रहा है? कैसे आप इस लैंग्वेज को यूज करके अपने किसी भी डिसीजन को एकदम से सही ले सकते हो? और ये चीज़े आप गलत करते आ रहे हो वीडियो शुरू होने से पहले इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना तो शुरू करते ही आज के इस कम्माल की वीडियो को कुछ ऐसी गलतिया जो हम दिन में कई बार करते हैं जो कि हम दिन में कई बार ना हना यह हमारे शरील के good bacteria के लिए अच्छा नहीं होता और साथ ही दिन में हर एक meal के बाद brush करना यह भी बुरा होता है हमारे दाद के लिए आपको दिन में एक बार ही brush करना होगा ज्यादा से ज्यादा दो बार और हम जब भी फूटी और आपी जैसी जूस पीते हैं तो हम गलत तरीके से स्ट्रॉ को अंदर डालते हैं अगर आप स्ट्रॉ को उल्टा डालते हैं अगर आप स्ट्रॉ रिवर्स में डालोगे तो ये और भी जादा बेटर होगा ऐसे आप सारे जूज को अच्छे से खीच सकते हो अमेरिका के टेकसेज में आप मरी होई लोगों के सामने या उनके ग्रेव के सामने गाली नहीं दे सकते यह वहाँ completely illegal है क्योंकि वहाँ मरी होई लोगों के सामने गाली देने से उस वेक्ति की disrespect करना माना जाता है इसलिए यह चीज वहाँ पे बैन है कहा जाता है कि आप किसी भी दूसरी लैंगेज में सोचते हो तो आप किसी भी चीज को लेकर एक rational decision ले सकते हो यानि कि ज़्यादा sensible decision ले सकते हो यानि कि आप हिंदी बाशे में ज्यादा fluent हो या मारटी बाशे में ज्यादा fluent हो Decision लेते समय आप English भाषा या किसी दूसरी भाषा का यूज करोगे तो आप एक सही decision ले सकते हो Number 7, Travel करते वक्ट जो चीज सबसे ज़्यादा भूली जाती है ओह है Toothbrush क्योंकि लोग इसे इस्तिमाल करके होटल के बातरूम में ही छोड़ आते हैं सेवट बसेजन से ज़्यादा लोगों को ट्रीप से वापस आने के बाद एक नया टोटब्रेस खरीदना पड़ता है एक सेकेंड मैने देखा कि हमार वीवर में से बस 25% ही लोग सबस्क्राब की हो तो क्या कर रहे हो यार जल्दी से चैनल को सबस्क्राब करते हो आज आप पबजी और फ्रीफायर जेसे गेम्स की बात करते होंगे बट एक टाम ऐसा भी था कैंडी क्रुश पूरे गेमिंग वर्ल को डॉमिन्ट करता था 2013 में कैंडी क्रुश को इतना ज़्यादा खेला जाता था कि ओ हर दिन अपनी कमाई 8,50,000 डॉलर यानि की हर दिन अल्मोस्ट 60 करोड का बिजनिस करता था ओ भी गेम में हो रही एड से अपने कई बार कॉर्ण फ्लैक्स तो जरूर खाय होगा 4. इंसानों का फोकस अभी फीच के फोकस से भी कमज़र हो गया है कुछ रिसर्च स्टीज में पता चला है कि फ्यूमन का अटेंशन स्पैन बस 8 सेकंड का ही रह गया है जबकी गॉल्ड फिच का अटेंशन स्पैन 9 सेकंड का है और fun fact यह कि goldfish की memory बस कूछी मिन्टों की होती है 3. हम हमेशे कहते ही कि जो लोग smart होते है उनकी handwriting गंदी होती है और लोगों को लगता है कि इसके पीछे कोई logic नहीं है लेकिन actually एक reasons है जो लोग smart होते है और बहुत ही जल्दी सोचते है लेकिन उसी speed से उनका हाथ लिक नहीं पाता और इसी वज़े से लोग गंदी hydrating लिखते है 2. climate change की वज़े से flowers के colors में change आ रहा है यानि कि कुछ flowers होते हैं जो की particular color में full देते है लेकिन recently उन flowers के colors में change हो गए है climate change की वज़े से 1. हमारे favorite cartoons के ending है जो हमें नहीं पता है के ending में सिंचन और हिमावारी को दोनों को ट्रक से टकरा कर date हो जाती है और एक cartoon end हो जाता है लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआता यह एक fake story है और इस बात का सबसे बड़ा प्रूप हमें सिंचन के एक मुवी में मिलता है जिसमें हमें एक अडल्ट सिंचन और हिमावारी को दिखाया जाता है यानि कि उनकी death नहीं होती है और अभी तक तो सिंचन की कोई official ending आई ही ही नहीं है पर आप सिंचन को विलन और दूलन मुवी को इनकी ending कह सकते हो तो ये थे कुछ fun facts जो आप देखकर जरूद दंग रहे चुके होंगे तो मिलते अगली वाल लीडियो पे तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और आपको आगे में कैसा content चाहिए ये हमको comment box में जरूद बताना तब तक के लिए जै हिंड